नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Mishra House Technique पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए वीडियो लाया हूँ, उसमें मैं आज आपको बताऊँगा कि हमारा जो घरों में पानी का टैंक या सेप्टिक टैंक होता है, उसको बनाते समय प्लास्टर में ऐसा क्या मिलाएँ कि जिससे हमारा जो टैंक है वो कभी भी लीकेज ना हो। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने प्लास्टर के लिए ये एक घोल तैयार किया है और इसमें मैंने जो कैमिकल मिलाया है उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले जो मैंने ये घोल तैयार किया है ये ज़्यादा पतला ना हो और इसमें गांठें ना हो। इसको अच्छी तरह से इस तरह से चला लीजिए और जब घोल तैयार हो जाए तो उसको दीवार पर इस तरह से अच्छी तरह से डब्बे से लगा लीजिए, जैसा कि हम घरों के प्लास्टर पे घोल लगाते हैं। पर वो घोल पतला होता है, ये घोल थोड़ा गाढ़ा होना चाहिए। दोस्तों, मैंने दो दीवारों पे इसलिए घोल लगाया है क्योंकि मेरे टैंक का जो साइज़ है वो बहुत ही छोटा है। अगर जो आपके टैंक का साइज़ बड़ा है तो आप एक एक दीवार पर ही घोल लगाकर प्लास्टर करें। तो दोस्तों, इस तरह से घोल लगने के बाद हम अपनी दीवार की छपाई शुरू कर सकते हैं। और छपाई करने के बाद हम फट्टी और गुरमाले की सहायता से अपने प्लास्टर को सही कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं कि हमारे टैंक का प्लास्टर जो है वो अच्छे तरीके से हो चुका है। और अब हमने इसके ऊपर क्या करना है, अब मैं आपको आगे वो बताऊंगा। आप ये देख सकते हैं हमारे जो टैंक की चारों दीवारें हैं वो हमने अच्छी तरह से प्लास्टर कर ली हैं और ये ज़्यादा सूखी नहीं है, अभी इसका जो प्लास्टर है वो हल्का हल्का गीला है। तो सबसे पहले हमने जैसा हमने घोल बनाया था पहले, उसी तरह से हम दूसरा घोल बनाएंगे और इसके अंदर अब हम डॉक्टर फिक्सिड मिलाते हैं। जो हमारा केमिकल है वो हमारा डॉक्टर फिक्सिड है, उसको हम मसाले में भी डाल सकते हैं प्लास्टर के समय। और घोल को अच्छी तरीके से चला ले ताकि उसमें गांठें ना हो। जब आपका घोल इस तरह से तैयार हो जाए और घोल गाढ़ा हो तो उसको हम डब्बे की सहायता से अपने प्लास्टर की दीवारों पर लगाए लगाएंगे और लोहे की गुरमाले की सहायता से अपने टैंक को चिकना करेंगे ताकि कहीं पर भी लोहे के गुरमाले के निशान ना रह जाएं। जैसा कि आप दीवार में देख सकते हैं, वो हमारी जो पहली दीवार है वो कितनी साफ़ नज़र आ रही है।
तो दोस्तों, इस तरह से हमने जाना कि हमारे टैंक का प्लास्टर कैसे किया जाता है और उसमें कौन सा कैमिकल मिलाया जाता है। और हमारे टैंक का प्लास्टर करने के बाद आप इस तरह से टैंक की पैमाइश करके इस तरह से उसके ऊपर के ढक्कन भी तैयार कर सकते हैं और उसमें एक मेन होल की जगह भी छोड़ सकते हैं। तो दोस्तों, अगर जो आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर जो आपका कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर करें। और अगर जो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएँ। धन्यवाद।